हे गाइस, आज हम बात करेंगे Jharkhand state AIDS control society की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी निकली है। कितनी वैकेंसी है, कितनी पोस्ट है, क्या-क्या आपको सैलरी मिलेगी, सब इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि फ्यूचर में जितनी भी वीडियोज़ हैं आपको सबसे जल्दी और आसानी से मिलती रहे। This is caffeine shot, let's get started. तो देखिए, ये Jharkhand state AIDS control society की तरफ से आपका जो कि नमकुम रांची की तरफ से ये वैकेंसियाँ आ रही हैं। क्या क्या वैकेंसी आई है देखते हैं। काउंसलर की है आई सी टी सी इक्कीस वैकेंसी है, अनरिजर्व की तीन है, ई डब्ल्यू एस की दो है, एस सी की तीन है, एस टी की बारह है and B C second grade की एक है। अगर हम रिम्यूनरेशन की बात करें तो ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपये आपको यहाँ पर पर मंथ मिलेंगे। काउंसलर एस टी आई छः वैकेंसी है, अनरिजर्व की दो है, ई डब्ल्यू एस की वन है, एस टी की वन है, बी सी सेकेंड की दो है और बी सी वन की वन है। लैब टेक्नीशियन आई सी टी सी के अंदर ट्वेंटी वैकेंसी है, अगेन अनरिजर्व कैटेगरी की तीन है, ई डब्ल्यू एस के लिए दो है, एस सी के लिए तेरह वैकेंसी है यहाँ पर और एस टी के लिए दो वैकेंसी है। इक्कीस हज़ार सब भी पोस्ट में आपको यहाँ पर रिम्यूनरेशन या फिर आप कह सकते हो मंथली सैलरी मिलेगी। क्या क्या मांगा हुआ है आइए वो भी देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर appointment of the professional will be purely on the contractual basis. जो आपका यहाँ पर अपॉइंटमेंट लगेगा वो बिल्कुल कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर होगा। एक साल तक यहाँ पर आपका कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। अगर आप जो सर्विस दे रहे हैं, जो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं या जिस तरीके का वर्क कर रहे हैं वो उन्हें सेटिस्फैक्ट्री लगता है तो वो आपका फर्दर एक्सटेंड करेंगे नोटिस पीरियड, अदरवाइज वो आपको हटा भी सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने लिख रखा है the contract may be terminated if in case in the unsatisfactory service. Okay, successful candidate will have to sign a contractual agreement. जो भी सक्सेसफुल कैंडिडेट होंगे उनको एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ेगा। सारी जो आपकी पोस्ट है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है। आ, इस पोस्ट के लिए रिटन एग्जाम होगा, इंटरव्यू भी हो सकता है या दोनों में से एक हो सकता है या फिर दोनों भी हो सकते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिख रखा है। कोई भी टीए या फिर डीए आपको नहीं दिया जाएगा एग्जाम में या फिर इंटरव्यू में अवेलेबल या फिर अपीयर होने के लिए, राइट। तो इस तरीके की यहाँ पर वैकेंसी लिख ली है। बाकी अगर हम फीस की बात करें तो नॉन रिफंडेबल फीस जो कि आपकी वन थाउजेंड रुपये है, whether you are unreserved, S C, S T, O B C, यहाँ पर हर किसी कैंडिडेट्स के लिए हज़ार रुपये फीस रखी गई है। सिर्फ और सिर्फ जो डिसेबल कैंडिडेट हैं फोर्टी परसेंट कम से कम उनके लिए यहाँ पर जो फीस है उसको हटा दिया गया हुआ है। लास्ट जो डेट है आपकी पाँच अगस्त है शाम के पाँच बजे तक। तो जल्दी से जल्दी इस पोस्ट के लिए भरिए। बाकी देखते हैं क्या और क्या मांगा गया हुआ है यहाँ पर। टेस्ट या फिर interview will be intimated through email after screening of the application. अभी टेस्ट इंटरव्यू की कोई डेट नहीं है। It may possible एक महीने में हो, दो महीने में हो, तीन महीने में हो, या फिर एज you know कि बहुत बार ये जो वैकेंसी होती है डिले करती चली जाती है, राइट। तो अभी इसका वैकेंसी में ये नहीं बताया गया हुआ कि जो आपकी स्क्रीनिंग के बाद एप्लीकेशन जो स्क्रीन होगी उसके बाद ये टेस्ट की डेट रखेंगे, whether it's a written test और इंटरव्यू। ओके।
कैसे अप्लाई करना है वो भी देख लेते हैं। आपको इस लिंक पे जाना है, राइट, लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के लिंक पर, ये लिंक आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, इस लिंक पे जाना है। उसके बाद आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद तीसरे स्टेप में आपको अपनी पेमेंट करनी है और payment slip with the document and the form, form का है वो भी अभी मैं आपको दिखाता हूँ। पाँच अगस्त से पहले पहले शाम के पाँच बजे से पहले पाँच अगस्त को इस ईमेल पर with fees, with document, with form आपको ईमेल कर देना है। बाय पोस्ट आपको कुछ नहीं करना है। तो वीडियो गाइज अगर आपको अच्छी लग रही है और अभी तक यहाँ पर बने हुए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में सारी notification regarding to the post, regarding to the selection, regarding PhD और psychology के टॉपिक्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब देखते हैं फॉर्म क्या है। तो देखिए यहाँ पर ये फॉर्म है, इस फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हो, उसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हो या फिर डायरेक्टली स्कैन करके आप इसे भर सकते हो और ईमेल के साथ सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ इसको आप भेज सकते हो। ये प्रॉपर आपको यहाँ पर दे रखा है, तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और आपको ईमेल जो मैंने आपको बता दी है वो आपको वहाँ पर भेजनी है। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम मैं बात करूँ, जब हम काउंसलर की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए इन्होंने लिख रखा है कि अगर आपके पास ग्रेजुएट डिग्री है with psychology, social work, sociology, anthropology या फिर human development, नर्सिंग, इन सभी में से अगर आपके पास किसी में भी ग्रेजुएशन की डिग्री है प्लस आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है psychology में, सोशल वर्क में, सोशोलॉजी के अंदर, एंथ्रोपोलॉजी या फिर human development या फिर नर्सिंग के अंदर, तो आपके पास कोई रिक्वायरमेंट नहीं है किसी भी एक्सपीरियंस की, आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। एक candidate person living with the H I V या फिर एड्स के साथ है तो वो भी आप यहाँ पर इसमें वो अप्लाई कर सकता है। Graduate degree holder in psychology, anthropology with one year of experience in the counselling under N H P programme, वो भी यहाँ पर भर सकता है। डिजायरेबल क्या मांगे गया है कि आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपने किसी सेंटर पे स्पेशली एड्स सेंटर या फिर एस टी डी कंट्रोल प्रोग्राम में काम कर रखा हो तो यहाँ पर आप भर सकते हैं। नॉलेज और स्किल्स की बात करें तो आपके पास एक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। बेसिक नॉलेज कंप्यूटर में क्या क्या आ जाता है, आपको एम एस ऑफिस चलाना आना चाहिए, कंप्यूटर की बेसिक बेसिक नॉलेज आनी चाहिए। रोल्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके वही सेम रहते हैं जो एज ए काउंसलर आप कहीं पर भी करते हैं, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिख रखी हैं। मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगा TELEGRAM चैनल पे भी, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, WATSAPP चैनल पे भी जिसका लिंक आपको दोनों के लिंक नीचे मिल जाएंगे, राइट। तो उस तरीके से आपको यहाँ पर देखनी है। एस टी आई डिवीज़न की अगर हम देख लेते हैं तो एस टी आई डिवीज़न में भी आपका सेम वही मांगा गया हुआ है, राइट। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, आप वहां पर जाके डाउनलोड करके ईजिली पढ़ सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें बिना बिल्कुल ना जाएं, ताकि फिर फ्यूचर में कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आप उसे मिस आउट ना कर पाएँ। We will meet in the next video. Till then, keep smiling, keep gathering lots of memory. This is Caffeine Shot. Have a great day. Thank you all of you.